नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ चक्र, मैं अभिसार शर्मा। मैं modi सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूं कि आप किसानों से बातचीत करने का ढोंग क्यों रच रहे हैं? आपकी बातचीत करने की कोई मंशा नहीं है, आप सिर्फ उसे बदनाम करना चाहते हैं, आप सिर्फ उसे निशाना साधना चाहते हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, पहले Punjab के अंदर चौदह आड़तियों पर इनकम टैक्स की रेड मारी गई और अब पानीपत और जींद, जी हां, Haryana के पानीपत और जींद में भी आड़तियों के घर में रेड्स डाली जा रही हैं, इनकम टैक्स के नोटिस दिए जा रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, इससे पहले आपने कब आड़तियों पर ऐसे वक्त पे रेड मारी है, बताइए। ये सरकार दोस्तों शालीनता की तमाम हदों को पार कर रही है। मतलब एक तरफ तो प्रधानमंत्री नरेंद्र modi गुरुद्वारा रकाबगंज पहुंच जाते हैं, गुरु ग्रंथ साहिब के सामने शीश झुकाते हैं, बहुत ही अच्छा नजारा था, बहुत ही सौम्य नजारा था। मगर दूसरी तरफ क्या होता है? दूसरी तरफ आप वो संस्थाएं या वो आड़तीये जो कि किसानों की मदद करते हैं, उनके घर में अब आप इनकम टैक्स की रेड्स मार रहे हैं, उन्हें इनकम टैक्स नोटिस भेज रहे हैं। क्या इस सरकार को बस ऐसे ही राजनीति करनी आती है? जो विपक्षी दल के नेता हैं आप उनके घर इनकम टैक्स की रेड्स मारते रहे, चलिए बात समझ आती है। जो स्वयंसेवी संस्थाएं हैं आप उन्हें टारगेट करते हैं जो कि आपसे सवाल करते हैं, वो बात भी समझ आती है। मगर जब आप किसान से बातचीत कर रहे हैं, जब इतने राउंड की बातचीत हो रही है और आने वाले दिनों में भी बातचीत होती रहेगी, तब आप आड़तियों पर इनकम टैक्स के रेड्स क्यों मार रहे हैं? आज ये सवाल पूछा जाना चाहिए कि ये सरकार चाहती क्या है। देखिए, आप दोहरे मापदंड नहीं अपना सकते और आप दोहरा खेल भी नहीं खेल सकते। यानी कि एक तरफ तो आपने मीडिया के जरिए किसान को बदनाम करने का हर पैंतरा अपनाया, दूसरी तरफ आप उससे बातचीत भी करना चाहते हैं। एक तरफ आप उसके समर्थक गुटों के खिलाफ इनकम टैक्स की रेड मारते हैं और दूसरी तरफ आप कहते हैं अन्नदाता जो है वो हमारा माई बाप है। देखिए, ये दोहरी चीजें नहीं हो सकती हैं। और आप जानते हैं वो किसान जो है वो बहुत ही शालीनता से, अहिंसात्मक तरीके से अपनी बात रख रहा है। आप जानते होंगे कि इन्होंने फेसबुक पर अपना पेज बनाया था, दबाव डलवाकर फेसबुक ने वो पेज ही हटवा दिया किसानों का, और बहुत ही शालीनता से वो अपनी बातें रख रहे थे वहां पर। फिर जब सोशल मीडिया में बवाल हुआ तो फेसबुक को शर्म आई, बेशर्मों को शर्म आई और उन्हें आखिरकार उस पेज को फेसबुक पर बहाल करना पड़ा।
और मैं इसमें भारतीय जनता पार्टी सरकार का हाथ इसलिए मानता हूं क्योंकि आप जानते हैं फेसबुक की एक एम्प्लॉई हुआ करती थी अंखी दास, वो कितनी करीब थी बीजेपी की सब जानते हैं। फेसबुक के अंदर बजरंग दल का पेज चल सकता है। फेसबुक ये भी कह सकता है कि साहब हम जहरीले प्रोपेगेंडा को इसलिए नहीं हटाएंगे क्योंकि हमारे बिजनेस पर असर पड़ेगा, मगर वो किसान जो अहिंसात्मक तरीके से सिर्फ अपनी बात रख रहा है उसके फेसबुक पेज को ही डिलीट कर दिया जाए। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं ना कि ये बातचीत कैसे हो सकती है, ये उससे संवाद कायम का करने का जरिया कैसे हो सकता है? सरकार को ये खेल खेलने बंद करने चाहिए, या तो आपको स्पष्ट कर देना चाहिए कि हमें किसान से बात ही नहीं करनी, ठीक है, फिर आप अपना वो प्रोपेगेंडा चलाते रहिए। या फिर दूसरी तरफ अगर आप बातचीत कर रहे हैं तो पूरी ईमानदारी से करिए, उसे बदनाम मत करिए, वो हमारा अन्नदाता है। और देखिए बदनाम करने के कई तरीके हैं आपकी स्क्रीन पर दोस्तों। न्यूज़ 18 ने कल एक कार्यक्रम चलाया और उसका लब्बो लबाब अगर हम एक सेंटेंस में कहें, एक पंक्ति में कहें, तो वो ये कि सत्तावन फीसदी किसानों का मानना है कि किसानों को अपना आंदोलन बंद करना चाहिए। ठीक है साहब, मगर आप जानते हैं न्यूज़ 18 का मालिक कौन है, सर्वे सर्वा कौन है? ये शख्स मुकेश अंबानी। और आप भी जानते हैं कि इस वक्त किसान ने किन तीन उद्योगपतियों के बॉयकॉट का ऐलान किया है, मुकेश अंबानी, गौतम अडानी और अनिल अंबानी। क्यों? क्योंकि इन तीनों की संपत्ति, इन तीनों की आय, इन तीनों की किस्मत पिछले छह साल में दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की कर रही है। इसलिए किसान जो है उन्हें टारगेट कर रहा है। और अब इनका जो चैनल है वो ये चला रहा है कि अधिकतर किसान इस आंदोलन से खुश नहीं है। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है, ये विरोधाभास नहीं है। आप क्या समझते हैं साहब? कुछ दिनों पहले इसी चैनल ने चलाया था कि सिंघू बॉर्डर पर यह जो आंदोलन चल रहा है उसके चलते अब तक साढ़े तीन हजार करोड़ का नुकसान हो चुका है। मैं उस आंकड़े को कॉन्टेस्ट नहीं कर रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं वो सही है गलत है, वो एक अलग मुद्दा है। मुझे प्रॉब्लम इस बात पर है, आप जो प्रोपेगेंडा चला रहे हो, अगर आपको बातचीत करनी है तो सलीके से बातचीत करिए, क्योंकि देखिए एक बात समझ लीजिए, वो किसान तो नहीं झुकने वाला, ये बात मैं समझ गया हूं, वो नहीं झुकने वाला है, वो वहीं पर टिका रहेगा, ठीक है। आप चाहे उसे जितना भी बदनाम करते रहिए, आप उसे खालिस्तानी बताइए, आप उसे देशद्रोही बताइए, हम्म, वो किसान अगर किसी ठेले पर पिज्जा निकाल के बाकी भूखे किसानों को पिज्जा खिला रहा है या बर्गर खिला रहा है, तो उसको लेके भी प्रोपेगेंडा चलाया जाता है कि देखो ये किसान जो है फुट मसाज करवा रहा है, जिम कर रहा है, पिज्जे और बर्गर खा रहा है। तो तुम क्या चाहते हो? और ये सवाल मेरा modi सरकार से नहीं है, इस देश की अग्रणी जाति के जो लोग हैं, मेरे जैसे लोग घर में बैठ के जो ज्ञान देते हैं, उनसे तुम क्या चाहते हो? आज से कई महीनों पहले, साल कई साल पहले जंतर मंतर पर तमिलनाडु का किसान आया था। उसने पेशाब और टट्टी खाई थी। जानते हैं कि नहीं आप? उसने पेशाब और टट्टी खाई थी अपनी बेबसी दिखाने के लिए। यही नहीं, उसने मुंह पर चूहे रखे थे, मरे हुए चूहे रखे हुए थे, ये बताने के लिए मैं कितना बेबस हूं। तब क्या आपका दिल पसीजा था? तब क्या जंतर मंतर में उस किसान के हक के लिए आप उतर के आए थे जो अब आपको इस बात पर आपत्ति है कि वो पिज्जा और बर्गर खा रहा है? मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, दो दर्जन से ज्यादा किसान ठंड में ठिठुर कर मर चुके हैं इस आंदोलन में। और मैं बात कल बता चुका हूं, इनमें से कई लोग वो हैं जिनकी उम्र मुझसे भी कम है। तो मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना इस देश की जनता से, इस देश की सरकार से कि किसान को बदनाम ना करें। अगर आपको उसके साथ संवाद करना है तो सलीके से संवाद करें। दोस्तों, आप जानते हैं उस किसान को मुख्यधारा की मीडिया से समर्थन नहीं मिल रहा, मगर वो बहुत ही नायाब तरीके से सरकार का विरोध कर रहा है। आपको याद होगा लॉकडाउन के दौरान मार्च के महीने में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने ऐलान किया था कि फलाना तारीख को थाली बजाओ ताली बजाओ, याद है ना कि नहीं आपको? और उसके बाद भारत की जो जग हसाई पूरी दुनिया में हुई थी उन तस्वीरों को लेकर, क्योंकि उसके बाद क्या हुआ था, जैसे ही लोग सड़कों पर आ गए थे, थाली ताली बजाने लग गए थे, उसके बाद corona का प्रकोप और बढ़ गया था। अब किसान क्या कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जो अपनी अगले Mann Ki Baat कर रहे हैं, उसी दौरान किसान आपसे अपील कर रहा है कि हम थाली भी बजाएंगे, ताली भी बजाएंगे, ताकि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के Mann Ki Baat उस शोर में दब जाए। देखिए, बात, एक बात मैं स्पष्ट कर दूं, मैं जानता हूं कि जब प्रधानमंत्री ने हम सबसे थाली और ताली बजाने की अपील की थी तो मैंने भी बजाई थी ताली, और वो ताली मैंने बजाई थी देश के स्वास्थ्य कर्मियों के लिए, ठीक है। मगर उसके बाद जो मजाक बन गया उसको लेकर, उसको लेकर जो भ्रांतियां फैलाई जाने लगी कि साहब ताली और थाली बजाने से corona भाग जाएगा, इस तरह की जो बातें हुई, उसको लेकर मुझे आपत्ति थी। और यही नहीं, मास मीडिया का इस्तेमाल किया गया था प्रधानमंत्री के संदेश को फैलाने के लिए। किसान के साथ दिक्कत यह है कि वो तो सिर्फ इसका ऐलान अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर रहा है, इक्का दुक्का पत्रकार हैं जो उसकी बात को आप तक पहुंचा रहे हैं। हम्म, मुख्यधारा की मीडिया तो उसके खिलाफ है, उसके हित की बात कर ही नहीं रही है। हम्म, तो इसलिए उसके लिए चुनौतीपूर्ण है हालात। वो कह रहा है कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र modi Mann Ki Baat करें तो उस दौरान थाली और ताली बजाइए। और वो ऐसा क्यों कह रहा है? वो ऐसा इसलिए कह रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi खुद ही सवाल करते हैं और उसका जवाब भी खुद ही दे देते हैं। प्रधानमंत्री को चाहिए कि वो किसान की सुने और उसके सवालों का जवाब दे, बनस्पत कि आप जो हैं अपने सवालों का जवाब देते रहें। मेरी आपसे करबद्ध प्रार्थना कि किसान ने जो ऐलान किया है ना, मैं उम्मीद करता हूं प्रधानमंत्री उस दिन जब आपके Mann Ki Baat के दौरान कुछ किसान थाली और ताली बजाएंगे, उससे पहले ही आप उसे बातचीत के लिए बुला लेंगे। आप निजी तौर पर उस किसान से बात करेंगे, करेंगे ना? और जैसे मैंने कहा ना, किसान झुकने नहीं वाला है, क्योंकि न्यूज़ क्लिक के अमय तिरोडकर ने Maharashtra के नासिक में बात की है कई किसानों से। करीब 40 किसान संगठन जो हैं 21 दिसंबर को नासिक से रवाना हो चुके हैं और वो रुख कर रहे हैं दिल्ली का। क्या कह रहे हैं वो किसान? अमय तिरोडकर ने उनसे बात की, आइए सुनते हैं।
modi सरकार चौदह साल दो हज़ार चौदह से आज तक अ, किसानों का अ, जो दाम है वो दुगना करने की बात बार बार कर रहे हैं, लेकिन जो उसका हमी भाव msp मिलना चाहिए उसके बारे में कुछ नहीं बोलते। और msp निश्चित होना चाहिए, msp के बाद वो माल जो है वो खरीद का यंत्रणा भी तैयार होना चाहिए और उसके बाद जो वो खरीद की यंत्रणा अ, अमल नहीं करता उसको अ, सज़ा भी होनी चाहिए।
ते काही सरकारनेच काय केलं काय नाही. इथून वा शेतकरी सगळा बुडवासारखा व्यापारी वर्ग म वाणे मार्ग त्यांचा भाव चढावून दिला, शेतकऱ्यांचा काहीच झाला नाही. आठ पंधरा दिवस चाललं ते मार्केट, पाच सहा हजार रुपये लगेच हजार पंधराशे दोन हजार असेच झालं. आणि आता बी खूप शेतकऱ्यांनी अजून बी कांदे लावून दिले काही काहींनी, ते बेभावात जाऊन राहिले. आणि काही अशा शेतकऱ्यांनी शेतकरीला आणलं, उळे भरून आणले चांगल्या चांगल्यांनी ते उळे टाकले, चार चार पाहिले ते झाले पन्नास पन्नास साठ चार चाळीस चाळीस हजार रुपयाचे नुकसान.
तर आम्हाला वाटतं की एवढे आम्ही आता पुढच्या सव्वीस तारखेपासून बसलो आहे. आज कमीत कमी शेतकरी जे तिथं आहेत, जवळजवळ पंच्याण्णव लाखाच्या आत बाहेर शेतकरी आहेत, त्याला आज संपूर्ण Maharashtra तून पाठिंबा देण्यासाठी आम्ही आता दिल्लीला जाणार आहोत. ठिकठिकाणाला मुक्काम पण आहेत आमचे. जे तीन जे त्यांनी जे कायदे केलेले आहेत ते रद्द रद्द व्हावा अशी आमची मागणी आहे. आतापर्यंत सरकारने काही त्याच्यावर निर्णय घेतला पाहिजे. modi सरकार कुठल्याही प्रकारे निर्णय घेत नाही, म्हणून आज संपूर्ण Maharashtra त जो एक रस्ता आहे तो रस्त्यावर बसणार आणि जोपर्यंत निर्णय लागत तोपर्यंत कुठल्याही प्रकारे आम्ही हलणार नाही असं आमचं मत आहे.
जी हां, वो किसान पीछे नहीं हटने वाला। सरकार को भी समझना होगा कि अगर आपको उससे संवाद करना है तो सलीके से संवाद कीजिए, उसे बदनाम मत कीजिए दोस्तों। और आप जैसे कई लोग, मध्यम वर्गीय परिवार से लोग जो इस देश के कॉन्शियस कीपर बताए जाते हैं, जो इस देश की आवाज की नुमाइंदगी कई बार करते हैं, मैं जानता हूं कि आपके व्हाट्सएप पर उस आंदोलन का मजाक उड़ाने के लिए कई चीजों का प्रचार प्रसार हो रहा है, मगर जैसे मैंने कहा ना, तमिलनाडु के उन किसानों को याद रखिए जिन्होंने मल और पेशाब पिया था अपनी बात को रखने के लिए, और उन दो दर्जन से ज्यादा किसानों की याद रखिए जो अब हमारे बीच नहीं हैं, जो सिंघू बॉर्डर और रात में ठिठुर कर मर चुके हैं, कई जिनकी उम्र मुझसे भी कम है।
उन्हें याद रखिएगा। दोस्तों, दूसरा मुद्दा जो मैं आपके सामने लेकर आया हूं वो एक ऐसा मुद्दा है जिसे मैं खासा गंभीरता से लेता हूं, वह है corona. खबर यह है कि ब्रिटेन में corona का अब एक उग्र रूप सामने उभर कर आ रहा है। आज जो मैं सवाल आपके सामने रख रहा हूं कि क्या भारत इसके लिए तैयार है, क्योंकि Boris Johnson जो कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं, वो 26 जनवरी को भारत आने वाले हैं विशेष मेहमान के तौर पर। आपको याद होगा, Namaste Trump के चक्कर में भारत ने, यह बताया जाता है कि कम से कम डेढ़ महीने की देरी से इंटरनेशनल फ्लाइट्स को बंद किया था। क्यों? क्योंकि ट्रंप आने वाले थे, Namaste Trump होने वाला था। उस चक्कर में आपने एक तो Gujarat में लंबा चौड़ा आयोजन किया और इंटरनेशनल फ्लाइट्स को बंद करने में देरी की। नतीजा यह हुआ कि भारत में corona जो है वो बहुत जोरों से फैला। अगर भारत ने उस वक्त डेढ़ महीने पहले बंद कर दी होती इंटरनेशनल फ्लाइट्स, तो हो सकता है कि भारत में corona का वो उग्र रूप हम ना देखते जो हमने देखा था। अब Boris Johnson जो हैं वो विशेष मेहमान के तौर पर आने वाले हैं 26 जनवरी को। हमारे स्वास्थ्य मंत्री क्या कहते हैं, देखिए आपकी स्क्रीन पर। Don't create panic over imaginary situation, काल्पनिक हालात पर अफरा तफरी ना मचाएं। ये हमारे स्वास्थ्य मंत्री हैं। आपको याद होगा जब corona आया था शुरू में और जब राहुल गांधी ने यह सवाल उठाया था, और ये फरवरी की बात है, तब भी यही महाशय ने कहा था कि नहीं साहब, corona को लेकर बेवजह अफरा तफरी ना मचाएं, ये कोई बहुत गंभीर बात नहीं है। ये इन्हीं के शब्द थे। हम्म, अब ये कह रहे हैं कि काल्पनिक हालात को लेकर आप बेवजह अफरा तफरी ना मचाएं। ये बात अलग है कि अब भारत सरकार ने फैसला किया है कि 22 दिसंबर से 31 दिसंबर के बीच में ब्रिटेन से आने वाली तमाम फ्लाइट्स को जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। यही नहीं, Maharashtra ने, चूंकि आप जानते हैं मुंबई जो है वो देश की फाइनेंशियल राजधानी है, उद्धव ठाकरे सरकार ने भी ये ऐलान किया है जो इस वक्त आपके स्क्रीन पर है। उद्धव ठाकरे सरकार ने किया है कि 22 दिसंबर से लेकर 5 या 4 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू होगा Maharashtra के अंदर, क्योंकि आप जानते हैं कि Maharashtra, मुंबई जो है इसका खमियाजा भुगत चुका है। मगर जो सवाल मैं आपके सामने रख रहा हूं कि जब corona की पहली लहर भारत में आई थी तो उस वक्त एक तो हमने देरी से जो है इंटरनेशनल फ्लाइट्स को बंद किया, यही नहीं हमने संसद को चलने दिया क्योंकि बीजेपी को मध्य प्रदेश में सरकार गिरानी थी कांग्रेस की। मैं ये जानना चाहता हूं कि क्या इस बार हम तैयार हैं, खासकर जो corona का ये एक नया वायरस सामने उभर कर आ रहा है और ये कहते हैं कि ये पहले से कहीं ज्यादा उग्र है, क्या हम इसके लिए तैयार हैं? हुँ? क्योंकि जहां तक मुझे समझ आता है कि अब तक, अब तक इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, जो वैक्सीन आ रहा है, ये आ गया है, उसको लेकर अब तक कोई भी प्लान ऑफ एक्शन की घोषणा नहीं की गई है। क्योंकि मैं जानता हूं कि सीरम इंस्टीट्यूट के आधार पूनावाला ने कहा था कि जनवरी में हम स्वास्थ्य कर्मियों को वैक्सीन देंगे, उसके बाद जो बुजुर्ग लोग हैं और बाद में जाके अप्रैल के बाद जाके आम लोगों को वैक्सीन दिया जाएगा। मगर सरकार की तरफ से वैक्सीनेशन कार्यक्रम को लेकर, टीकाकरण को लेकर अब तक कोई भी योजना का ऐलान नहीं हुआ है। और वो एक ऐसे देश में जिसकी इकोनॉमी तहस नहस हो चुकी है इस कोरोना वायरस के चलते। तो मैं ये समझना चाहता हूं, दो सवाल हैं मेरे। पहला, ब्रिटेन ने इस बात की घोषणा की है कि कोरोना का और भी खतरनाक वायरस सामने है, उसको लेकर आपकी क्या योजना है? आपने 8-9 दिन के लिए फ्लाइट्स तो बंद कर दी, मगर इसके बाद क्या? दूसरी बात, अब तक वैक्सीनेशन को लेकर, टीकाकरण को लेकर आपने क्या घोषणा की है? क्योंकि देश की जनता ये जानना चाहती है। देखिए, दिक्कत क्या है कि मेरे जैसे पत्रकार कोरोना के वक्त बेवजह हिंदू मुस्लिम की सियासत तो नहीं करेंगे, ना उसको बढ़ावा देंगे, ना अपनी ही देश की जनता को बदनाम करने की साजिशें रचेंगे। मैं सरकार से सीधे सवाल पूछूंगा और आज भी मैं बहुत ही सीधे सवाल पूछ रहा हूं, इसलिए इस सरकार को उन सवालों का जवाब देना चाहिए, क्योंकि असली मुद्दे वही हैं दोस्तों। बाकी सब जो है ना, लव जिहाद, हिंदू मुस्लिम, तबलीगी जमात, पहली बात तो अधिकतर चीजें झूठी निकली। ऊपर से, ऊपर से हमने असली मुद्दे पर ध्यान ही दिया। हुआ क्या था दोस्तों, जब लॉकडाउन हुआ, उसके बाद जब पूरे देश को साथ आना चाहिए था, तब एक पॉलिटिकल पार्टी ने आपके और हमारे बीच में लगातार खाइयां पैदा की, हम, हमें बंटवारे पैदा किए, जो एक सरकार का कर्तव्य नहीं था, फर्ज नहीं था, मगर उसने किया अपनी निजी सियासत के चलते। सुशांत सिंह राजपूत जैसे मुद्दे में हमको उलझा कर रखा, मगर ये मुद्दे हम न्यूज़ क्लिक में नहीं उठाते, ये मुद्दे हम न्यूज़ चक्र में नहीं उठाते। हम मुद्दे उठाते हैं वो जिसका ताल्लुक आम इंसान से है। खैर, न्यूज़ चक्र में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।